विश्व बंदनी, संत सम्राड सद्गुरु कभीर देव, मुद्बंगल में संत समाज, सभी दरंप्रेमी सज्जन, सक्ती सरुपाएं माताय और वहन, बसंद्रा की गोद में खेणने वाले, नन्ने मुन्ने प्यारे प्यारे बच्चे वंबच्चियां, सभी को बंदन अविनदन करते हुए, तो पहले मैं कुछ निविदन करूँ, हमारे जो दान दाताओं की कुछ सूची है, आज का जो सभी संत और बक्तों का जो बोजन बंदारा था, वो पूरा चोकठा का पुरा मुरेना, मद्द प्रदेश वाले बक्तों की ओर से था, तो आप सभी भाई वेनों ने जो बोजन परसादी में पाया था, वो सब उने ही भक्तों की तरब से था, जो चोकठा मुरेना, मद्द प्रदेश में पड़ता है, ऐसे सभी भक्त भाईयों के लिए कोट-कोट, सादुबाद, धन्वाद, एक ताली बजा दें सभी, दन्वाद, बहुत बहुत दन्वाद, और कुछ बाकी सेवा और आईये आश्रम के लिए, पांस रुप्या और 21 किलो आटा, यह मुरारी लाल, गंज रामपुर, यह भी मुरेना के पास में पड़ता है, मुरेना मद्द प्रदेश, 1100 रुप्या, रावनवाश्रिंग परमार मालोनी, परमार मालोनी है, ब्रेश च्छा कैंद्र, जो पहले संडे में आये थे, पर बाद मोनों ने दिया था, यह सेवा, वैसे काफी दिन से यहां जोड़े हुए हैं, वैसे जैगुर्देव जी के बगते हैं वो, पर यहां भी इनकी बरावर सर्प्दा टेखी है, ग्यार सुर्प्या, भक्त निरोतम सींग और प्रेलाद, गोकुलपुरा, यह भी मुरेना मद्प्रदेश में पढ़ता है, 21 उर्प्या, राम बेटी, जो उनका मायका तो बीलपुर गाम में हैं, लेकिन हाल में वो जैपुर में हैं, और वो भी यहां इस आश्रम से उनकी सर्द्दा है, तो कई वार उन्होंने यह सेवा का मुका लिया है, 32 उर्प्या हमारे जो हिम्मद कुर्श है, अबागड के पास में पढ़ता है, जिला येटा, वहां से सामकों हाट दस लोग आये वक्त लोग, सर्दियों में सर्संग कराया था, और तीन दन का बड़ा अच्छा सर्संग गवा था, और पहले भी वो कुछ कापी सेवा लाये थे, दो-चार भक्तों के नाम है, परसुत्तम जी, राम लान जी, भूदेव, मार साफ, सुरुजन भाई, इंदरपाल शिंग, राजपाल, पेपेरा, एटा, और उदैवीर शिंग, और सभी, भाई, साथ, साथ, सभी ने मिलकर के ये 32 रुप्या का आसरम के लिए योगदान की आयसे वाग है, एक अजार रुप्या बिमला देवी और राम बरज्जी, और शिया, ये उच्छकोटी के सिच्छक हैं, भीम, नंगर, जला, बिंड, प्रोपर बिंड में ही हैं, और जन समाज के लिए उनका हिर्दे काफी यही चाहता रहता है कि अच्छा संदेश समाज में पहुँचे अच्छी जागरुपता हो, और जो अमारे नए बेन, बेटी, बच्चा हैं, वो सभी सारे अंद्विश्वासों से उपर उठकर के, और एक सिच्छा, दिच्छा से और अपना जीवन बढ़िया बनाएं, और आगे समाज में प्रकास हो बढ़िया, तो हम दन्रबाद देते हैं ऐसे बाहियों को लिए, जिल्ली, यह हमारी वीडियो वीडियो सुनते रहते हैं, तो कभी मन चलता है, तो पहुचा देते हैं सेवा, और पांस उर्पया, यह सिवराम, बाडी रोड, यह दोलपर में ही हैं, और ग्यारोस उर्पया, हमारे कैलाशन, जो गवाली और मुरार से आते हैं, और जिस दिन आताओं के लिए, कोट कोट साधुबार दन्दवार, को खलते खुलते रहें, यही संत सद्गुरु का अशिरवाद है, अब थोड़ा सा कुछ और आगे निवेदन करें, के जीवन जोवन राज धने, अब चल रहें ने कोई, जो दिन जाएं सत संग में, जीवन का फल सोई, जो दिन जाएं सत संग में, जीवन का फल सोई, तो मेरे भेन भाईयों, एजीवन में, कितना बड़ी अच्छा कहा है, जीवन, जोवन, राज और धन, एज सब कुछ इस्तर नहीं है, आज है, कल नहीं रहेगा, कल था, आज नहीं है, कल और ज्यादा आज आए, और कल ये भी नहीं बचेगा, तो इन सारी बातों पर, विश्वास मत करना, एंकार मत करना, आज जिस काम को करने लाइक हैं, वो कर लेना चाहिए, जैसे, कितने भाईयों की आस्ता, इसे आस्रम के प्रति जुड़ी है, और खूब लोग भाई सेवा करते हैं, और मैं जानता हूँ कि सायद, सेवा करते हैं, और ये भी मैंने कई बार कहा है, कि सेवा जरूर करना चाहिए, लेकिन बेईबानी करके नहीं, इमानदारी से, बच्ची बच्चाओं को परेशान करके नहीं, बच्ची बच्चाओं का खूब पर्वोसन करके, करज लेकर के नहीं, बड़िया मैनत और मसकत की कमाई से, करज लेकर के नहीं, किसी दवाम में आकर के नहीं, स्वच्छा आते जब आपका मन बोले और आप स्वच्छा से जो दान करोगे शेवा करोगे वो आपकी सेवा आपका दान आपको भल करोगा और किसी दवाम में आ करके या किसी चोईस को ले करके या मान बढ़ाई के लिए अगर ऐसा करते हैं तो फिर वो ठीक नहीं है तो मेरे भाई वैनों मैं इस बात को हर बार कहता हूँ लेकिन फिर भी भाई लोग खूब देते हैं तो साइद उनके जीवन में कुछ बदलाव आ रहा है और कहते भी हैं कि महाराज जब से हमने आपके ससंग को सुनाए आपकी वीडियो सुनी है तो हमारे जीवन में काफी बदलाव हुआ है जीवन में कुछ आनंद मिला है और ये दियान रखो जब किसी को कुछ मिलता है तब ही कोई देने के लिए कुछ तयार होता है तो करना चाहिए ये तुमारे मन की पवित्रता तुमको बहुत सुक देगी एसी बिद्वान ने कहा है बलाई करे चलो जग में तुमारा भी बला होगा तुमारा भी बला होगा बुराई गर करोगे तुम तुमारा भी बुरा होगा तुमारा भी बुरा होगा बलाई करे चलो जग में तुमारा भी बला होगा तुमारा भी बला होगा ये सो नहीं एक से एक प्रसेंट सकते हैं आप अपने बच्चों के बच्चियों के साथ में मेनत करोगे बढ़िया उनको अच्ची सिच्चा दिलवाओगे अच्चे संसकार देऊगे अच्चे कपड़े पेनाओगे आप उनके साथ में मेनत करोगे तो वो जब समय आ जाएगा तो वो आपकी भी सेवा करेगे आप लोगों ने अब ध्यान नहीं दिया उनकी तरफ ज़्यादा बिशेश केवल बच्चों का प्यट बरना और उनको अलकी पुल की सिच्चा दिला देना यह ज़्यादा काम की बात नहीं है तो बास्तित बात यह है कि जो आप तन से मन से बचन से किसी के साथ में अगर अच्छा करोगे तो यह निश्वन्त बात है तुमारे साथ में भी अच्छा होगा यह नियम में प्रकरदीगा अगर आप गलत करोगे और गलत हातों से नहीं होता है गलत करने का और अच्छा करने का कैंदर मन है हमारे पास मन ही में सारे बीज होते हैं अच्छा काम करने के और गलत काम करने के अब तुमारा मन बढ़िया है अच्छा है तो तुमारी बाड़ी से भी अच्छा होगा, तुमारी आखें भी बढ़िया अच्छी तरीका से देखेंगे, कान भी तुमारे बढ़िया अच्छे सब्दों को सुनेंगे, हाथ भी तुमारे बढ़िया काम करेंगे, पैर भी तुमारे बढ़िया काम करेंगे, जब तुम भ बीतर से अच्छे नहीं हो पाते हैं, मैं देखता हूँ, बहुत लोगों को देखता हूँ, क्योंकर वास्तब में उपर से देखना अलग होता है, और भीतर से देखना अलग होता है, जो भीतर से अगर जागरत हो गया है, तो वो कभी किसी प्रकार से किसी के दिल को नहीं दु और जो बास्तम में बीतर से अगर अगर आई है और उपर से कोई ऐसा दिखाता है कि हम बड़े सेवक हैं कि हम बड़े सादू है तो ध्यान रखो फिर वो काम नहीं बनता है क्योंकि उसकी आंत्रिक उर्जा है वो गंदी है और आंत्रिक उर्जा गंदी है तो जो उसकी तरंगें जाती है आसबास तो वो सारा का सारा बादामन गंदा ही होता है फिर वो उपर से चापलूसी भी करे तो वो चापलूसी ज़्यादा काम की नहीं होती है और चापलूसी ने दूसरे का बला होता है ने अपना बला होता है इसलिए हिर्दे से जब आप देखोगे अपने मन को जब जब मौका लगे और मन को देखने के लिए जरूरी नहीं है कि हम अगर बद्दी लडा करके अपने मन को देखे या नहाद हो करके अपने मन को देखे या खापी करके अपने मन को देखे मन को देखना मन में जागरुक्त रहना यही होस का जीबन है सद्गुरु कमीर साइब जी की बाणी हमको बार बार समालती है और हमारे वीतर के होस को जगाती है जागरत रहो बावा साइब का एक सुत्र है रायट मांड फुलनेस कितना बड़िया है रायट माने ठीक, मांड माने मस्तक और फुल माने पूरा नेस माने जगा हुआ है। अगर आप जगे हुए हो तो आप कभी कोई गलती नहीं करोगे। और काम करोगे, सेवा करोगे। ऐसा नहीं कि एक सेवा करी और दूसरे को परेशा नहीं आ गई। और फिर कैसा मैं तो सेवा कर रहा हुआ। तो वह सेवा नहीं रही। अगर दूसरे के दिल को दुखा दिया, तोर दिया किसी भी प्रकार से, तो वह सेवा नहीं भई। वह तो ऐसे यहानों कि मैं पेट में दर दह रहा हू। एक भी मारी तो ठीक भाई ने तो न दोसरी प्रक्या सब एक मतलब गोटराइब वहिए प्रवास्तामे सेवाडता और पहलाती है दोछोटा सा उदारण है पताते हैं जब अच्छे मन का व्यक्ति होता है और वो कहीं पर भी कुछ कार्य करता है तो उसके काम में कभी एक तो अवरोद नहीं आता है उसको सफलताई मिल जाती है वो किसी सम्मान के लिए नहीं किसी को नीचा दिखाने के लिए नहीं हारे और जीत के लिए नहीं वो केवल अपने कर्तब बिनिष्टा के साथ चाहे कोई बहुए घर में बहुए कर्तब बिनिष्टा के साथ अपने सासुसर की सेवा करती है इसलिए तो एक गीता में शिलूक आता है कर्मंडी बाद का राश्ते मा फले शुकदा चना और जब साधी होती है नहीं तो साधी होती है तो कहते हैं कि एक फल छोड़ो लड़का लड़की से एक फल छोड़ो वाते हैं तो कौन सा फले छोड़े ऐसा फल छोड़ते हो तो कहते हैं कि सीता बले छोड़ते हो कि को गोर ले लो ऐसो ते हमाई सामने नहीं आपको ते कही जाए कि आमगे छोड़ते हो तो आमगे कैसे छोड़ते हैं कोई कि पपीता है छोड़ते हैं अमरूदे छोड़ते हो सेव छोड़ते हो सेव अमरूदे छोड़ते हैं ऐसे फलकी बात करते हैं कि जो सामने नहीं आए लेकिन वास्ता में इसका भाव कुछ और है फल तो सारे खाने पीने के लिए होते हैं लेकिन खलका अर्थ होता है कि जब साधी होती है तो लड़का और लड़की से ये बादा किया जाता है कि आज से तुम नए जीवन में प्रवेश करना है और आज से तुम एक स्रेश्टी की रचना करोगे नए उसमें तुम एक दो चार संतानों को भी जनम दोगे और फिर उन संतान का भी निर्मान किस तरीका से करना है और जीवन को किस तरीका से जीना है तो उसमें फलका मतलब होता है कि आप करम करिये बढ़िया लेकिन फलकी इच्छा मत करिए आप अपने बच्ची बच्चाओं के साथ में बढ़िया काम करिए लेकिन फलकी इच्छा मत करिए फलकी इच्छा करोगे तो आपके लिए दुखा कारण हो सकता है आपके साथ सुसरें गर में और फलकी इच्छा से तुम सेवा करोगे तो वो सेवा ज्यादा फलत नहीं होगी फलकी इच्छा से कैसे का भाईया डोक ही डोकरा है तो घर की रखवाई कर रहे है और बैसे पॉइन नहीं देखे लेते हैं हमारे बच्ची बच्चन नहीं देखे लेते हैं तो जाय सावसे अगर तुम सेवा कर रहे हो तो समिलो गत तुम फिर दूसरे के साथ मन्याइ कर रहे हैं एक भाई और भी तो है और तुम स्वारत से सेवा कर रहे हैं नहीं फलके त्याग की बात है यहाँ कि हमारे माता पिता हैं उनके चार बेटा हैं चार बहु हैं नाति हैं पंति हैं और उनकी मर्जी है चाहता कि बच्चन ने खिलाव हैं चाहता कि बैसिन ने रखाई लें चाहता कि खेत पर जाएं लेकिन हमें इन बातों से कोई लेना देना नहीं है हमें तो सिर्फ उनको समय पर भोजन देना है पानी देना है और हारी तकलीब में दवाई की पूछनी है किसी परेशानी प्रस्तिती में उनकी साहिता करनी है यह हमारा फर्ज है वो पिता की मर्जी है वो सासुमा की मर्जी है वो कहां पर बैठती है किसके लिए करती है किसके त्याग हो गया, आप बेटी बेटाओं के साथ में ये फरज करते हो, आप अपने मित्रों के साथ में या समाज के साथ में कहीं ऐसा ही फरज करते हो, इसी तरीका से ये तुम अपना काम करते हो, तो समेलो आपको आपके जीवन में सुकोर सांती की धारा भए, क्योंकि आपने कभी कोई इच्छा प्रिर्ट करी नहीं आपने किसी से कुछ मांगा ही नहीं और जब मांगा ही नहीं तो आपके जीवन में कभी गाटा भी नहीं आया किसी प्रकारगा क्योंकर मांगने वाले होते हैं वो बिखारी होते हैं और जो देने वाले होते हैं वो त्यागी होते हैं तो त्यागीयों के जीवन हमेशा सदे फलते फूलते रहते हैं और विकारीयों के जीवन हमेशा दीरे दीरे वो कंजुस्ता की ओर चले जाते हैं तो हमें बिखारी नहीं बनना हैं, हमें तो त्यागी बनना हैं, दानी बनना हैं, देने के लिए तैयार रहो, हाथ बढ़ाते रहो, चाहें तन से, मन से, धन से, एक बहुत दिना की बात है, बताते हैं कहीं पर एक सेवा समीती थी, और सेवा समीती में माता ही बहन जादा थी, बेन बेटियों का पुण्य था अजारों माता हैं बेनती हैं उसमें तो सावन का महीना आया तो सावन के महीना में और उन्होंने सोचा सबने मिलकर के के बेना हो सावन का महीना है और सभी लोग पुर्ण दर्म करते हैं तो हमें भी कुछ करना चाहिए और धियान रखो पुर्ण दर्म की दर्म की आड़ में हदरम भी हो जाते हैं हम सोचिते हैं कि ध्रम कर रहे हैं जैसे आप अब बच्चे का जनम दिन बना रहे हैं तो तुम सोचतों का बड़ी भुश разв और सराप पे भी रही है, बीडी सिग्रेट पे भी रही है, बड़े बड़े राइस लोग आए रहे हैं, जाए रहे हैं, और वो केक कट रहे हैं, तो समय लोग यह अंद भी स्वास है, आज दे 40 साथ में कोई नहीं ऐसा कुछ कुछ करता था, मैंने बोला, कि मा तो पिता मिल जाएंगे लग चोरा सी माएं, और ऐसे लोगों को बलाओ कुछ दो चाच्छ लोग ऐसे भी उसमें बोजन पाजाएं, जो बिचारे गरीब हों, उनको बड़िया अच्छा बोजन रोज नहीं मिलता हो, तो ऐसे लोगों को आपने बड़िया बोजन कराया, और बड़िया थोड़ा गंटे दो गंटे का ससंग हुआ, आपके बच्चों ने भी सुना, आपने भी सुना, सभी परिवार के लोग संगटते एक इस पास बैठ करके, और बड़े आनन्द और सांती के साथ उस दिन को पूरा किया, कितना अच्छा बट्टे का दिर रहा, अएं डीजे ब लेओ पहले तो कोई केक काटते हो, मैं भाइया काटा पीटी संतन के बशेनी के बात आए, जे काटा पीटी हो हमारे बसे हम करते हैं काथा पीटी, क्या मतलब है इसका, यह भारत की संस्कृति में तो था नहीं, लेकिन अब आ गई है बिदेश से कोई करिया तो पर काटा पीटी करना हम क्यों लेते हो अब ने कि तुम करो तो पर हमारे पास लाए तो एन कुलो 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 कचुमलाईजी कचुबामे और मुझे तो बहुते गिनसी आई गई कि महाराज नहीं कर तो लेनों पर हो मैंने की बिलको नहीं नहीं लेंगो मैं तुम्हारे घर पर बोजन पाया है बढ़िया और बढ़िया खुब सत्संग सुनाएंगे पर जा जिए नहीं लेंगे हमारी आत्मा नहीं बोल रही है बताते हैं उसमें कुछ अंड़ा बंड़ा भी मिला देते हैं ऐसा भी मैंने सुना है मैंने देखा तो नहीं है लेकिन सुना है मैंने ऐसा के जो केक घाटते है उसमें कुछ अंड़ा बंड़ा भी ऐसा कुछ कर देते है तो मेरे बहन भायो बढ़िया ऐसे ऐसा काम करिए बढ़िया जो कोई भी काम करना है कुशी का उसमें ज्यादा नहीं एक दू महात्मा बुलाए लो महात्मा भी कोई नहीं है तो अपन चाच्छे दस बेन बेटी और भाईया बढ़े अच्छे बुजरक चाच्छे तसवीश मिल करके और बढ़िया अच्छी चर्चा कर लो ग्यानकी अच्छी चर्चा करोगे और अच्छा भोजन पाऊगे अच्छे बिचार रहेंगे तो समय करेंगे और चर्चा करेंगे कोच बिचार ब्रस करके तो मैंने निवेदन किया कि सावन का महीना था जो समझदार लोग होते हैं वो क्या करते हैं जो ना समझ लोग होते हैं वो जादा हूँ अल्ला करते हैं और जो समझदार लोग होते हैं वो अमेशा सांती का बातावन प तो फिर ऐसा कर लो कि सब चन्दा कर लो और हम सब जेल में चलेंगे मिल करके तो जेल में जो कैदी भाई हैं उनका कोई नहीं है दुनिया में आज तो सब की बहनें आएंगी अपने भाईयों के राखी बांदने के लिए और सभी भाई लोग भी जाएंगे अपनी बेनों के यहां तो वो राखी बानेगी और वो कुछ दान दच्छना भी देंगे कपड़ा भी देंगे दोती साड़ी विलाज और पैसा भी देंगे मेवा मेस्टान भी देंगे तो हम आने ही चलें जेल में उन्होंने सब ने, किसी ने पांच, पचास, सो, दूआ से सभी ने अपने अपने साब से और खूप पैसाई कठा किया और शाकर के और बाजार से वे बहुत राखी खरीद करके लाएं मिठाई खरीद करके लाएं और जेलर से जाकर के अन्मती देंगे भाईया हमें इन जेली भाईयों से मिलना है क्यों जेलियों से मिलकर के क्या घरोगी तुम कि आज इस जेल में उनका कोई नहीं है और हम उनके राखी बादेंगे अरे वो ले राखी बंदवाने लाएगा वो होते तो पर जेल में ही क्यों होते हाँ वो सभी कोई बदमास हैं गुंडे हैं डगेत हैं चोर हैं लेकिन उन बेहनों ने कागण नहीं आदमी हर बक्त बदमास नहीं रहता है गुंडा नहीं रहता है कभी कभी बले आदमी के चित में भी गलत चिंतन आ जाते हैं और कभी कभी बदमासों के अंदर में भी अच्छा चिंतन जागर्त हो जाता है ये व्यक्ति इतना बुरा नहीं है और इतना बढ़िया नहीं है हाँ ससंग में बैठ जाए अच्छे सज्जनों में बैठ जाए तो फिर पूरा बढ़िया ही बढ़िया है और अगर ससंग में नहीं बैठे और गलत संगती में चला जाए तो फिर वो सुबो गलत भी हो जाता है पत्यान रखो फिर भी पूरा गलत नहीं होता है फिर भी उसमें अच्छाईया होती है बहुत ऐसे डखेतों की कहानी सुनी है कि जिन बेहनों के यहां कोई बताया नहीं थे तो उन्होंने जाकर के भात दिये उनके बहुत ऐसे डखेतों के किस्ता कहानी सुनी है और वो घर प पहले के लेकिन उन्हों ने अपना जीवन आदर्स में जीवन बनाया ऐसी जगे पर वी जा कर दो यह तो इनों ने कहा जेलर साहब आदमी हर वक्त बोरा नहीं होता है और पता नहीं है आदमी का जीवन कब बदल जाए और कैसे बदल जाए तो उन बेहनों का संगठन मजबूत था तो उनको मंजूरी देने पड़ी और जब जाकर के वहां पहुंचें तो सभी कैदियों को एक लाइन में खड़ा कर लिया जब कैदियों को खड़ा कर लिया और वो बेहन सभी पहुंची वहां तो वो कैदियों लोग भी सोच रहें के भाईया पता नहीं जी क्या करें जिन्होंने क्यों बुला जाए हमें तो उन कैदियों को लेन में खड़ा करके और उन बेहनों ने सब के हाथ में राखी बात दी और सब को अपने हाथ से मिठाई खिलाई देखो लोग मंदिरों में जाकर के और पत्थर की देवी देवताओं पर तो कोई भी चड़ा देते हैं और खिलाते हैं कभी सर्दियों में उनको रजाई उड़ा देते हैं देवी देवताओं को कभी गर्मियों में खूलर लगा देते हैं उनके कबराओं में इसी लगवा देते हैं लेकिन बाइस्तम में अपने हाथ से अगर कोई अपने बड़े बुड़े माता है खिलाए दे एक बार दिन में या एक बार नहीं तो एक महीना में दो एक आत वेरी खिलाए दे या एक महीना में नहीं तो साल में दो चार दिना दो एकात दिने खिलाए दे ओली दीबावली पर खिलाए दे अब है आत से एं बड़िया नई कपड़ा पेना करके खाट निला दुला करके नई कपड़ा पेना करके खाट पर बैठाल करके और फिर फूलने की माला डार करके हद्द की सरज्या ले करके और पूज करके और फिर कहलो माता जी एक वर्फी खाये लेओ लेओ पिता जी एक पेड़ा खाये लेओ तो कितने आसिरवाद मिलेगा इतना सीमत आसिरवाद मिलेगा कि आप उस से जे तो पहले भी का था कि उपर उपर से नहीं हिर्दे से तो वो बेन जाकर के सब उन्होंने राखी बादे और अपने हाद से मिठाई खिला रही हैं और भरबर के जेट मिल रही हैं उन बाहियों की आखें सजल हो गई सब की के देखो रहे आज इस जेल के अंदर मारा कोई भी नहीं था यह बिचारी बेन बेटी जाने कहां कहां से आई हैं और जाने कैसे कैसे आज इन्होंने हमारा जीवन करतारत कर दिया लेकिन हमारे पास तो अब कुछ देने के लिए भी नहीं है अब दें तो हम दें पी क्या हैं उनकी आँखें सजल हो गई सब की कहने लगे हो आज अगर तुम घर पर आती हैं तो हम तुमको बहुत कुछ देते कपड़ा देते पैसा देते बोजन कराते लेकिन अब हमारे पास तो कुछ नहीं है तुम ऐसी समय पर ऐसी जगह पर आई हो हमारे पास में तो कुछ देने के लिए नहीं है उन बेनाओ ने कहा बहित अगर बास्तम में hatten DG किया तुम दोएको हमे कुछ होले हाँ बैनाओ जो तुम मांगोगी वो ही हम देंगे तो बैनाओ तुम तो मांगो तो बहित हम दे मांगेंगे सु मिल जाएगा हमे हाँ हमारे पास जो कुछ हो है अब पहली बात तो यह हमारे पास कुछ है भी तो नहीं हम देन तो देखिया बोले नहीं हम भो ही मांगेंगे जो तुम्हारे पास है हम भो नहीं मांगेंगे जो तुम्हारे पास नहीं उसको कहां से लाओगे तुम तो कि आज अगर तुम हमारा अगर सिर्वी मांगोगी तो हम आपको अपना सिर्वी देने के लिए तैयार है तुम तो कहो तब उन बेनाओं ने का भाईयो कोई किसी को मार करके आया होगा यहां कोई वलातकार करके आया होगा यहां कोई डखैत बन करके आया होगा यहाँ कोई किसी को पिट करके आया होगा यहाँ लेकिन हम चांते हैं कि आज ये संकलब लो कि आज से हम एक सच्चे और अच्छे इनसान बन करके जीवन ह Alright देखो, मांगा भी तो क्या मांगा अपने लिए तो नहीं मांगा कुछ हो भाईया में का आज है तो आजार रुपीया इसाड़ी लिए यो जो तो घरा जाए तही यह नहीं मांगा भाईया आज से तुम्हें एक सच्ची और अच्चे इंसान बन जाओ और देखो सच्ची अर्थों में इंसान बनना बड़ा घठन होता है जो इंसान ही थे वो लोग जिनको हम भगवान कहते है किसी विद्वान ने कितना कहा है बढ़िया संकलप हो हमारा इंसान हम बनेंगे इंसान बन गए तो भगवान भी बनेंगे संकलप हो हमारा इंसान हम बनेंगे इंसान बन गई थो वह इंसान नहीं थे हुगे। जिनकों पूद्व कभीर , महाभीर , रविधास , या रामकृश्न, या देयानंद , या विविकानंद , जितने जो महापुर्स होे या जितनी महादेविया होईं वो सब आप जैसे थे इं mote महा पूर्स आप जैसे इंसान थे को ने उनको बढ़िए इंसान बना दिया और इंसान से वो वह बगवान पर के है तो इंसान बनना बड़ा करण है उन वैनोंने का कि भाया आज से तुम्हें इस वह संक्रुम लो कि हम सान बन करें दिए है हो उन पहनों native जब ऐसी बात कही तो उनके हिर्दे और गदगद हो गए हांके सजल हो गए उन्होंने हाथ उठाया और कहा बहना हो हम ये प्रण करते हैं हम संकलब लेते हैं कि आज से हम एक सच्चे और अच्छे इंसान बन करके अपना जीवन दिया और को थोड़े दिनों के बाद ही उन बहनोंने धीरे-धीरे सभी कहतियों को बार करवा दिया पुल्स मार-मार करके पीट-पीट करके कितने लोगों का सुधार कर सकती है आज पकड़ गया कोई तो कल छूट जाएगा तो फिर उसी काम को करेगा लेकिन इंसान की इंसानियत इंसान को इंसान बना देगी है तो मेरे बहन बाईयों हमें अपने जीवन में बाहर से नहीं हमें भीतर से बदलाब करना है कि किस तरीका से हमारा जीवन अच्छा बनेगा सुन्दर बनेगा तो मेरे बेन वाईयों हमने निवेदन किया एक वोदारण पेस करके कि ओन वैणोंने जेल में जाकरके उनके भी कुई रिष्तेदार नहीं थे त यादी समाज के लोग नहीं थे और उनोंने कैसा परोपकार किया और हजारों लोगों के जीवन को बतरता है इसलिए मेरे बेन भाईयों, हमेशा तुमारा हिर्दे प्रेम का सागर है, और प्रेम को तुम लुटाते रहोगे, तो चारो तरफ प्रेम के दर्याब उमडते रहेंगे, आप प्रेम ही बाटोगे, आप नीरोग किता बाटोगे, तो आप नीरोग किता को प्राप्त होंगे, आप प्रेम को बांटोगे तो आपके चारो तरफ प्रेम के दर्याब उमडते रहेंगे। आप जितना जो अच्छा बढ़िया बांटोगे आपके जीवन में अच्छा ही मिलता चला आएगा। इसलिए जो गलत है उसको भोग करके, खा करके, पी करके, नश्ट करके। और जो अच्छा है उसको बांटो, खूब बांटो, प्यारते बांटो, और जितना बांटोगे आपका जीवन उतना ही बढ़िया अच्छा बनेगा, सुन्दर बनेगा। और आप सभी भाई वेनों के लिए कोट-कोट सादुबाद, धनवाद, बोलिए सद्गुर कभीर साहेव, साहेव, बंदगी, साहेव,